नमस्कार, आप देख रहे हैं JTN NEWS INDIA और इस वक्त हम लोग यहाँ पे एक फिल्म के मुहूर्त पर आए हुए हैं। ये
SPANDAN फिल्म जो Guru Gobind Singh education society technical campus Kandra Chas बोकारो द्वारा बनाई जा रही है, उसका आज मुहूर्त शूट था। और आपके चैनल के माध्यम से मैं अपने कॉलेज के सभी विद्यार्थियों एवं फैकल्टी मेंबर को बधाई देता हूँ और अपने management Shri Tarsem Singh president sir GGS और secretary Shri SP Singh sir को मैं धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने इसमें काफ़ी सहयोग दिया और इसकी परमिशन दी। यह फिल्म वास्तव में अपने ग्रामीण विकास से संबंधित जो योजना चल रही है एमएचआरडी की उन्नत भारत अभियान 2.0, उसके तहत ये थीम के तहत बनाई जा रही है। इसमें ग्रामीण भाग के विद्यार्थी जो इंजीनियरिंग या अन्य प्रोफेशनल डिग्री प्राप्त कर अपने जीवन में परिवर्तन लाना चाहते हैं, सम्मानजनक रोजगार पाना चाहते हैं, उनसे संबंधित ये फिल्म है। किस प्रकार उसमें उसकी संघर्ष की कथा है, उसके पिता और पुत्र की, और किस प्रकार वो अपने पढ़ाई को पूरा करते हैं और अपनी नौकरी को प्राप्त करते हैं। इसमें आठ से दस विद्यार्थी सीधे रूप से भाग ले रहे हैं और फिर एडिटिंग या अदर काम के लिए भी भाग ले रहे हैं।
आज हमारे टेक्निकल कैंपस के लिए बड़ा ही शुभ और सौभाग्य का दिन है। उसका सबसे पहला कारण ये है कि माँ दुर्गा की पूजा की शुरुआत हुई है और आज पहली देवी के रूप में हमारे देश की बड़े ही महत्वपूर्ण जो त्यौहार है वो शुरुआत हुआ है। दूसरी हमारे लिए जो प्रसन्नता की बात ये है कि हम एक आ, एक तरह से SPANDAN पिक्चर का या उसको फिल्म कहिए, शॉर्ट मूवी, उसका हम लोगों ने उद्घाटन किया है। आज इस शुभ अवसर पर पूजा भी की है और ये इसका मेन मकसद हमारा ये है, हमारा जो निशाना है वो ये है कि हमारे जो विद्यालय या महाविद्यालय जो हमारे कॉलेज के बच्चे हैं वो विशेष तौर पर जो हमारा रूरल एरिया है उस रूरल एरिया के गांव के बच्चों के साथ मिलकर और उनके बीच में एक सद्भावना पूर्ण वातावरण पैदा करना और सराउंडिंग एरिया में चारों तरफ से हमें क्या विशेष तौर पर हमारे को चाहिए इस एरिया के डेवलपमेंट के लिए और उनकी जो रिक्वायरमेंट हो उसको जैसे छोटी छोटी बातें होती हैं, सफ़ाई का ध्यान रखना, हाइजीन एटमॉस्फेयर में रहना, पानी जिसमें वो नहाते हैं या पानी पीते हैं उसको, उसका ख्याल रखना, अच्छे स्वच्छ कपड़े पहनना, अपने अगल बगल के वातावरण को जो हमारे प्रधानमंत्री जी का स्वच्छ भारत अभियान का ये जो एक कार्यक्रम है, उसी को उसके साथ जो है वो हम एसोसिएट कर रहे हैं और उसमें एकेडमिक एक्टिविटी भी होगी, कॉलेज की एक्टिविटी भी होगी और इस क्षेत्र में जो हम ये काम कर रहे हैं एजुकेशन के क्षेत्र में, उसके बारे में भी विशेष तौर पे इसके ऊपर पूरा फोकस दिया जाएगा और यही मकसद है ये स्पंदन मूवी का।
डॉक्यूमेंट्री फिल्म का कंसेप्ट यही है कि एक ग्रामीण क्षेत्र का विद्यार्थी जो आर्थिक रूप से पीड़ित है, जिसका कोई मदद नहीं है, हम संस्थान के द्वारा मदद करके उसके सपनों को साकार करने के लिए प्रयासरत है और इसमें हमें सफलता मिलेगी। इस उद्देश्य से ये डॉक्यूमेंट्री फिल्म बना रहे हैं ताकि इसका मैसेज समाज के लोगों को जाए और समाज के अन्य विद्यार्थी जो आर्थिक रूप से उसी तरह से पीड़ित है, हायर एजुकेशन के लिए आगे बढ़े और हमारे संस्थान में आए।
नमस्कार, मेरा नाम है श्वेता कुमारी और मैं यहाँ पे असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पे काम करती हूँ। और आपको पता चल गया होगा एक मूवी बना रहे हैं हम लोग स्पंदन। तो इस मूवी के में मेरा भी एक छोटा सा शॉर्ट शूट हुआ है। इसके अलावा मैं बैक कैमरा काम कर रही हूँ। तो इस मूवी को बनाने के पीछे का एक बहुत प्यारा सा मकसद है। वो मकसद है कि गांव के लोगों को या जो बहुत ऐसे स्टूडेंट है जो कि बहुत मतलब पढ़ने में सही है बट वो उनको मौका नहीं मिल पाता आर्थिक तंगी के वजह से। तो इस मूवी का चार पांच थीम है प्रमोट करना, जैसे कि सेंट्रल गवर्नमेंट हो या स्टेट गवर्नमेंट हो, उसके द्वारा जो भी स्कीम चलाई जाती है वो गांव के लोगों तक या पढ़ने वाले विद्यार्थी तक पहुंचे, ये एक पहला है। देन यहाँ पे जैसे हम हमें पता ना बोकारो एरिया को बिलोंग करते हैं, तो यहाँ विस्थापित का भी एक कॉन्सेप्ट है। लोग शायद इंडस्ट्रियलाइजेशन के फेवर में नहीं होंगे जो गाँव के लोग हैं, तो उस चीज़ को दूर करें, उसको समझें कि इंडस्ट्रियलाइजेशन ज़रूरी है आज के डेट में ग्रोथ के लिए, वो हो गया। उसके बाद एजुकेशन को, गर्ल्स एजुकेशन को स्पेशली प्रमोट करना है, वो भी इसका थीम है। इस तरह से छोटी छोटी बहुत सारी थीम को लेते हुए जो हमारा लीड कैरेक्टर है उसको कैसे इवैल्यूएशन होता है वो बताया गया है इस मूवी के दौरान।
नाम मोहम्मद सलमान है और मैं इस फिल्म के एक मेन लीड रोल में हूँ एज एन एक्टर। तो इस फिल्म में ये कहा गया है कि जो भी हमारे जो बच्चे जो ग्रामीण क्षेत्र के हैं, जो बाहर नहीं जा पाते, जो पढ़ाई नहीं कर पाते, तो इस फिल्म में ये बताया गया है कि लोग अपने बच्चों को जो गांव क्षेत्र में जो रह रहे हैं उसे आगे बढ़ावा दे, उसे टेक्निकली कुछ सिखाए, ताकि लोग वो भी अपने आने वाला कल कुछ सुधार पाए। और ये सब हमारे देश में, जो हमारा देश है वो हम एक उन्नत भारत अभियान में चला रहा है। तो हम हमारी जो फिल्म है इसमें यही थीम कहा गया है कि अपने बच्चों को बढ़ावा दे, पढ़ाए, ताकि उनका आने वाला कल भी काफ़ी बेहतर हो। यही सब हमारी फिल्म है और आगे फिल्म में हमारे सब दिखाई जाएगी।
मेरा नाम निधि है और इस रोल में मैं लीड एक्ट्रेस का पार्ट रोल कर रही हूँ। इस रोल में मैं जो लीड एक्टर है, हीरो जिसका नाम संजय है, उसे मैं मोटिवेट करूँगी और जो कि हार जाता है एग्ज़ाम में, उसे मैं हौसला दूँगी कि वो एग्ज़ाम वापस दे और अपना लाइफ में आगे बढ़े। वो इंजीनियरिंग करना चाहता है, मुझे उसे आगे बढ़ाने के लिए मोटिवेट करना है और प्लस मैं यहाँ पर ग्रामीण लोगों को बताना चाहती हूँ लड़की भी आगे बढ़ सकती है, ज़रूरी नहीं कि वो ग्रामीण में हो तो वो आगे नहीं बढ़ सकती है, नहीं, बहुत सारी सरकार भी हेल्प कर रही है, बहुत सारे गवर्नमेंट के बहुत सारे कॉलेजेस हैं जो ग्रामीण लड़कियों की शिक्षा में बहुत योगदान दे रहे हैं।
नमस्कार, मेरा नाम श्रीराम है और इस फिल्म स्पंदन में मैं जो लीड रोल है बेटे का, उसका मैं पिता का रोल निभा रहा हूँ। असल में ये जो फिल्म है वो कई सारे चीज़ों पर चल रही है और कई सारे विषयों को आगे लेकर आ रही है। एक पिता के होने के नाते पिता जो उस केओस में, उस जद्दोजहद में जो वो जी रहा है, उस बेटे के पूरे अरमान को पूरा करने के लिए और जो भी गांव के जो वसूल हैं उनको साथ में रखते हुए उस चीज़ को आ, मेरे रोल के द्वारा मैं यहाँ निभाने की कोशिश कर रहा हूँ। साथ ही साथ आ, कई सारे जो मुद्दे हैं और जो आ, सरकारी मुद्दे हैं उनको भी सामने रखने का कोशिश कर रहा हूँ।